हाय फ्रेंड्स तो आज मैं बनाने वाली हूँ ग्रेवी वाली मटर की सब्ज़ी। तो उसके लिए मैंने दो कटे हुए प्याज लिए हैं, दो कटे हुए टमाटर, दो कटी हुई हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का छोटा सा टुकड़ा, मटर, तेज़पत्ता, दालचीनी और दो लौंग, फिर काजू और दही। फिर मैं कढ़ाई के अंदर तेल गर्म करने के लिए रख दूँगी। तेल गर्म हो गया है, अब मैं उसके अंदर प्याज और लहसुन को ऐड कर दूँगी। फिर इनको अच्छे से हिला देंगे। फिर मैं इसके अंदर हरी मिर्च को भी ऐड कर दूँगी। हमको इनको सॉफ्ट करना है, इसलिए हमको इनको दो या तीन मिनट तक अच्छे से पकाना है। देखिए मेरे प्याज सॉफ्ट हो गए। अब मैं इसके अंदर टमाटर भी ऐड कर दूँगी और टमाटर को भी हमको इसी तरह से अच्छे से सॉफ्ट कर देना है। इसलिए मैं इनको दो या तीन मिनट के लिए ढककर रख दूँगी। देखिए दो तीन मिनट के बाद मेरा, मेरे प्याज और टमाटर कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब मैं इनको एक प्लेट के अंदर निकाल दूँगी। इनको प्लेट के अंदर निकालने के बाद हम इसको ठंडा करेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब मैं इसको मिक्सर में पीस लूँगी। और इसे गरम-गरम आप ना पीसे। फिर मैं उसके बाद मैं कढ़ाई में तेल गरम करूँगी और फिर काजू को अंदर डालूँगी और काजू को भी उसी तरह फ्राई कर दूँगी। मेरे काजू भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इनको एक अलग से कटोरे में निकाल दूँगी। फिर उसी तेल के अंदर मैं राई और जीरा डाल दूँगी। फिर उसके बाद तेज़ पत्ता और दालचीनी को भी डाल देंगे। और फिर जो टमाटर और प्याज का जो पेस्ट था वो मैं अब उसके अंदर डाल दूँगी और अच्छे से हिला देंगे। कितनी अच्छी ग्रेवी लग रही है। अब मैं उसके अंदर थोड़ी सी हींग डाल दूँगी ताकि इससे खुशबू और भी अच्छी आए। फिर इसको अच्छे से हिला देंगे और फिर इसके बाद मैं इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। आपको जितना तीखा पसंद है उतनी लाल मिर्च डालिए। फिर हल्दी पाउडर डाल दूँगी। फिर धनिया पाउडर ऐड कर दूँगी और फिर नमक और इन सबको अच्छे से मिला देंगे। अच्छे से इस मिक्सर को हम अच्छे से हिला देंगे। फिर उसके अंदर मैं दही को भी ऐड कर दूँगी।
दही से इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा, इसलिए मैंने इसके अंदर दही भी ऐड किया है। फिर इसको थोड़ी देर के लिए ढककर रख देंगे। दो तीन मिनट के बाद देखिए मेरी ग्रेवी कितनी अच्छी बन गई है। अब मैं उसके अंदर मटर को भी डाल दूँगी। अब इसको अच्छे से हिलाएँगे। जब तक मेरे मटर सॉफ्ट नहीं हो जाते तब तक मैं इसको हिलाते रहूँगी। अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दूँगी ताकि मेरी ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी ना हो। फिर अच्छे से इसको हिला देंगे और इसको मैं वापस दो तीन मिनट के लिए ढककर रख दूँगी ताकि जो मेरे मटर है वो सॉफ्ट हो जाए। देखिए दो तीन मिनट के बाद मेरी सब्ज़ी कितनी अच्छे से बन गई है और मटर भी बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब मैं इसके अंदर जो मैंने काजू रखे थे वो काजू भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। अब मेरी सब्ज़ी बन के रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। तो अब मैं इसके ऊपर हरा धनिया भी डाल दूँगी और बन गई है हमारी ये ग्रेवी वाली मटर की सब्ज़ी। और ये सब्ज़ी मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई की है। आप लोग भी बना के देखिए कैसी बनती है और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए कि कैसी बनी है।